बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। Astro Tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में हम आपको बताएंगे मेष से लेकर मीन राशि का राशिफल, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी, पंचांग बताएंगे, दिन का हाल बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर करेगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है गुरुवार का, तारीख है 17 मार्च 2022, फागुन शुक्ल चतुर्दशी पर चंद्रमा सिंह राशि और पूर्वा फागुनी नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा 8, शुभ रंग रहेगा काला, शुभ दिशा रहेगी पश्चिम, राहु काल रहेगा दोपहर को 2 बजे से लेकर 3:30 बजे तक, होलाष्टक रहेंगे, भद्रा रहेगी दोपहर को एक बजकर उनतीस मिनट से लेकर दोपहर रात को एक बजकर बारह मिनट तक। और विशेष क्या है, होली का दहन है। और आपको बता दूं, होली का दहन जो है वो भद्रा में नहीं किया जाता, लेकिन भद्रा अगर समय ना हो तो भद्रा की पुच्छ में किया जाता है। तो ऐसे में जो होली का दहन का शुभ मुहूर्त रहेगा भद्रा में, भद्रा की पुच्छ में, वो रहेगा रात को नौ बजकर छः मिनट से लेकर रात को दस बजकर सोलह मिनट तक। और इसके अलावा वैकल्पिक एक मुहूर्त है भद्रा रहित, वो रहेगा रात को एक बजकर आठ मिनट से लेकर तीन बजकर बारह मिनट तक। और हमारा जो विशेष उपाय है वो भी जुड़ा हुआ है, शत्रु बाधा से मुक्ति मिलेगी। कैसे? होली का दहन पर। ये आपको बताएंगे, उसके लिए राशिफल आपको आखिर तक देखना पड़ेगा। तो चलिए अब राशिफल की शुरुआत करेंगे। राशि नंबर 1 मेष यानी कि एरीज के साथ में। आर्थिक स्थिति बेहतर रहेगी, परिजन सहयोग करेंगे, कर संबंधित मामले आसानी से निपटेंगे, मित्रों से खुशखबरी मिलेगी, प्रेम जीवन में मिठास रहेगी। उपाय ये करें कि मस्तक पर पीले चंदन से तिलक करें, शुभ अंक 8 रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। कामकाज में बदलाव लाएंगे, कार्यक्षेत्र में सुधार आएगा, खानपान पर ध्यान दें, दफ्तर में अधिकारी सहयोग देंगे, पारिवारिक चिंता के कारण कुछ परेशान रहेंगे। उपाय ये करें कि पीली सरसों के दाने जेब में रखें, शुभ अंक 5 रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। रुके हुए काम पूरे होंगे, दफ्तर में कोई खुशखबरी मिलेगी, परिजनों के साथ में समय बिताएंगे, रिश्तों में सुधार आएगा, कुंवारों को विवाह प्रस्ताव मिलेंगे। उपाय यह करें कि जेब में पीले रंग का पेन रखें, शुभ अंक 4 रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला।
चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। कारोबार में तरक्की के योग हैं, मानसिक तनाव रहेगा, पारिवारिक जिम्मेदारी निभाएंगे, बड़े सौदे होने से लाभ होगा, पुराने मित्रों से मुलाकात होगी। उपाय ये करें कि दैनिक पूजा पाठ में पीले फूल चढ़ाएं। शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। कार्यक्षेत्र में जल्दबाजी से बचें, आर्थिक स्थिति में उतार चढ़ाव रहेगा, संतान को लेकर चिंता रहेगी, जीवन साथी के सेहत पर ध्यान दें, रिश्ते मजबूत रहेंगे। उपाय ये करें कि गरीब बच्चों में केले बांटे। शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। छठी राशि कन्या यानी वर्गों की बात करेंगे। कारोबार में शत्रुओं से सतर्क रहें, पारिवारिक विवाद के योग हैं, अधिक भागदौड़ से थकान रहेगी, दफ्तर में सहकर्मी मदद करेंगे, भाई बहन से रिश्ते सुधरेंगे। उपाय ये करें कि पीले शेड के कपड़े पहने। शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। सातवीं राशि तुला यानी लिब्रा की बात करेंगे। सामाजिक काम की तारीफ होगी, कारोबारी लाभ के योग हैं, पुराने निवेश से लाभ होगा, मेहमानों के घर आने से माहौल अच्छा रहेगा, सेहत पर ध्यान दें। उपाय ये करें कि पीली सरसों कर्पूर से जलाकर धूप करें। शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। सभी काम पूरे होंगे, आर्थिक लाभ के मौके मिलेंगे, कार्यक्षेत्र का विस्तार होगा, आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, जरूरी काम में मित्रों का साथ मिलेगा। उपाय ये करें कि गरीब कन्या को चने दान करें। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। गुस्से और भाषा पर काबू रखें, भाई बहन से विवाद के योग हैं, रोजगार में उन्नति होगी, जीवन साथी के सेहत की चिंता खत्म होगी, आर्थिक संकट दूर होंगे। उपाय ये करें कि हल्दी से लाभ लिखकर पूजा घर में चढ़ाएं। शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। बात करेंगे दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की। आर्थिक स्थिति ठीक रहेगी, दफ्तर में सहकर्मी सहयोग देंगे, दाम्पत्य संबंध मधुर रहेंगे, तरक्की के मार्ग खुलेंगे, बेकार की पारिवारिक बहसबाजी से बचें। उपाय ये करें कि किसी गरीब व्यक्ति को केले दान करें। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। कारोबारी यात्रा लाभकारी रहेगी, रुके हुए काम में गति आएगी, अचानक धन लाभ के योग हैं, कुंवारों को विवाह प्रस्ताव मिलेंगे, दाम्पत्य सुखी रहेगा। उपाय ये करें कि तिजोरी पर हल्दी से स्वास्तिक बनाएं। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। असमंजस की स्थिति रहेगी, आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी, नौकरी में पदोन्नति के योग हैं, निवेश को लेकर सावधानी बरतें, माता की सेहत का ध्यान रखें। उपाय ये करें कि मस्तक पर केसर से तिलक करें। शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का। देखिए होली का दहन का दिन है और आज आपको बताने जा रहे हैं शत्रु बाधा से कैसे मुक्ति मिलेगी। तो पहले तो होलिका की पूजा वगैरह कर लें और शत्रु का नाम लेते हुए छह लौंग अपने सिर से वार कर होलिका में दहन कर दें। और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें। ये एक ही मंत्र होता है होली का, ध्यान से सुनिएगा। अह कुटा भयस्त्रेय कृतात्वम होली बालिश अतः स्वाम पूजिष्यामि भूति भूति प्रदायिनीम। आश्वस्त करता हूं आपको, शत्रु बाधा से निश्चित मुक्ति मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी और आप सभी दर्शकों को फिर से एक बार होली की बहुत सारी शुभकामनाएं। नमस्कार, नमः शिवाय।